देखिए हम भी बस अपनी पत्रिका लेके आए हैं दो चारी सुना पाएंगे बहुत कुछ लिखते नहीं है जितना बांधे हैं उतना कुछ नहीं है कुछी दिनों से लिख रहे हैं बस कुछ नजर करते हैं कि कैसी गुजरी राते मेरी और क्या-क्या था इंतजाम न पूछो कैसी गुजरी राते मेरी और क्या-क्या था इंतजाम न पूछो सब पूछो उसके बारे में बस उसका तुम नाम न पूछो सब पूछो उसके बारे में बस उसका तुम नाम न पूछो कोई इंतजार करे तो कोई घर छोड़ जाता है मियां हमें देखने से पहले देखो हमारी महबबत इतनी के बावजूद भी कैसे कोई छोड़ जाता है एक है कि दे रहे थे दर्द हमें वो निजात कहते कहते हम रूठ गए थे उनसे दो बात कहते कहते कहां मिल पाते आशिक इस जमाने से बचकर बिछडे तो दोनों थे एक मुलाकात कहते कहते एक और शेयर है कि इसक में इतना खशारा किया है यानि घाटा की इसक में इतना खशारा किया है हर बार कम में गुजारा किया है मैं आसमान पे यूही नहीं पहुचा दोस उसने छूके मुझे सितारा किया है मैं आस्मान पे युही नहीं पहुँचा दोस उसने छुके मुझे सितारा किया है एक कुल्दीब भाईया पढ़े थे हिजाब के उपर और ये बात सच भी है कि भाई गलत बात है दूसरों की भी बहन बेटिया बहन बेटिया ही होती हूं उनको बस समझना चाहिए और जो लोग नहीं समझते हैं मैं उनके लिए बस दोलाइन ही कहूंगा कि बादल को आस्मान कहने वाले खुद को एक महमान कहने वाले बादल को आस्मान कहने वाले खुद को एक महमान कहने वाले इसवर बरकत करें उनके सोच में नारी को बस समान कहने वाले हिस्वर बरकत करें उनके सोच में नारी को बस समान कहने वाले गरीब हूँ तो कोई चौखट पे नहीं आता गरीब हूँ तो कोई चौखट पे नहीं आता अमीरों को ये भगवान कहने वाले एक और शेर पढ़के एक नजम और छोटी सी गीत है मैं गीत तो नहीं पढ़ूंगा बस उसको कविता की रुप में पढ़दूंगा एक आखरी शेर है कि पुनह प्रेम का मेरे अंदर स्रिजन हो रहा है अंतर मन में जाने कैसा करंदन हो रहा है मेरे भाग्य बदल रहे हैं निसा भी बदल रही मेरे भाग्य बदल रहे हैं निसा भी बदल रही दुखों के सिलाओं का विसरजन हो रहा है और एक नजम है नोग जोक वाली नजम है दुखवरी कहानी है किसी ना किसी की तो होगी ही मेरी तो नहीं है भी पढ़ते हैं कि हर बात पे ही एक दो खफा हो रहे थे हम लगता है यार वब तो जुदा हो रहे थे हम सादगी थी ऐसी हर ढंग में ढल रही थी मैं धूप का मसीहा वो च्छाओं में पल रही थी उसकी तीरगी निगाहों समय बच रहा था जैसे मेरे पाओं में ठहरा भुजंग रहा था धोल बाजे बजाकर बिडाई हो रही थी नजर के सामने ही उसकी सगाई हो रही थी मैं रो रहा था चुपके ताकी न कोई देख ले मेरे आशुओं को मनाने आई थी बन सरेख के उसके दिये घडी को अभी समालके रखा हूँ गम दर्द रंच को भी पलू से बांद के रखा हूँ बरसो बरस से मेरी जो प्रतिरूप छप रही थी पलक जपकते ही अब सब छवी मिट रही थी ये बीचिवाली लाईन एक भूल गए हैं ही हो रही थी और एक आखरी गीत है इसको गीत में नहीं पढ़ेंगे समय बहुत ज़्यादा चला जाएगा तो बस हम नॉर्मल इसको कविता की रूप में पढ़ देते हैं वह की रूठने से मुझे अब भी क्या फाइदा आओगी जब नहीं तुम घर छोड़ कर रूठने से मुझे अब भी क्या फाइदा आओगी जब नहीं तुम घर छोड़ कर पल में जो बीते पल ये वो पल नहीं है पल में जो बीते ये पल वो नहीं है साथ कुछ पल बिताने से क्या फाइदा होठ सुकते मेरे मेरी बोली रुकी यू नजर भर निहार के क्या फाइदा साथ छ छोड़े जाने की नबाते करो तुम दिल तूट ता मेरा आईना हो कर रूठने से मुझे अभी क्या फाइदा आओगी जब नहीं तुम घर छोड़े कर यूँ आखो से बाते तुम करने लगी लगता है मेरा अब तक है अशर यूँ हाथों से दिल को तोड़ने में लगी दिखाने लगी खानदानी कशर और उने कहा तुआई हो मिलने लगता है मुझे जा चुकी हो छोड़े कर रूठने से मुझे अभी क्या फाइदा आओगी जब नहीं तुम घर छोड़े कर और आखरी है कि नवादा करो तुम यूनिश्चिंत होकर अब तो रहने लगा हूँ मैं संगे किसी के किसी के आँखों ने ऐसा जादू किया अब तो लड़ता हूँ मैं भी जंग किसी से मैं छोड़े चला जब तेरे हाल पे आऊँगा मैं नहीं अब घर छोड़कर रूठने से मुझे अभी क्या फाइदा आओगी जब नहीं तुम घर छोड़कर धन्यवादा